Hello friends, आप लोगों की तैयारी अच्छी चल रही होगी, रिवीजन आप लोग कर रहे होंगे। So today we will look into the current affairs with respect to agriculture. कुछ एग्रीकल्चर के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को लेकर स्टूडेंट का रिक्वेस्ट था कि उस पर कंपाइल कर दें, तो ये पार्ट फर्स्ट मैं आज लेके आ रहा हूँ आपके लिए, जिसमें मैं एग्रीकल्चर से related important current affairs, important government schemes discuss करूंगा। और ICAR की वेबसाइट से, जो मैं बार बार कहते रहता हूं आप लोगों की, ICAR की वेबसाइट से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखने हैं, वो भी मैं आज कवर करूंगा। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, आप जरूर इस वीडियो को अंत तक देखें और इंपॉर्टेंट नोट्स ले लें। और इसमें जो मैंने लिखा है, लैंग्वेज जो यूज़ की है वो इंग्लिश में की है, ताकि जो those students who are comfortable in English they can read, they can pause down, they can note. और जो मैं एक्सप्लेन करूंगा वो हिंदी में करूंगा, ताकि हिंदी वाले जो हमारे स्टूडेंट्स हैं जो रिक्वेस्ट कर रहे हैं, क्योंकि ये बहुत कठिन होता है कि उसी वीडियो को इंग्लिश में हम तैयार करें, फिर हिंदी में तैयार करें, अपलोड करें, तो एक ही वीडियो से मैं दोनों स्टूडेंट्स की नीड्स को कैटर करने की कोशिश करूंगा। तो let's get started. तो फर्स्ट हम देखते हैं share of agriculture in GDP, यानी कृषि का हमारे देश की जो जीडीपी है उसमें कितना योगदान है वो देखते हैं। The agriculture sector employs nearly half of the workforce of the country. हमारे देश की लगभग 54.6% यानी 54.6% पॉपुलेशन को एग्रीकल्चर सेक्टर एम्प्लॉयमेंट देता है। ये सेंसस 2011 ने से ये पता चला था और अभी भी लगभग इसी के नज़दीक में ये फिगर है, और इसीलिए इसको रीढ़ की हड्डी यानी बैकबोन ऑफ इंडिया एग्रीकल्चर को कहते हैं। अब देखते हैं कि एग्रीकल्चर सेक्टर हमारे जीडीपी में कितना परसेंट कंट्रीब्यूट कर रहा है। इन 1950s यानी जब देश लगभग आज़ाद हुआ था, तो एग्रीकल्चर सेक्टर 50% यानी 50% कंट्रीब्यूट कर रहा था, और ये घटता चला गया, घटता चला गया। 2015 और 16 में 15.4% एग्रीकल्चर सेक्टर हमारे जीडीपी में कंट्रीब्यूट कर रहा था। 2019-20 में 17.5% था। ये इंपॉर्टेंट आपके लिए नोट करना, क्योंकि लेटेस्ट करंट अफेयर्स पूछेंगे एग्जाम में, तो ये पूछ सकते हैं वो, the contribution of agriculture sector in India's GDP is, तो answer will be if they will ask the year 2020-21, बिल्कुल यही पूछेंगे वो, तो 19.9%, ठीक है, ये आप नोट करें 19.9%। Then the percentage share of GVA, gross value added. आप इकोनॉमिक्स अगर पढ़ेंगे, याद आएगी आपको 10th class की, तो उसमें दो तरीके से हम नेशनल इनकम को कवर करते हैं देश की, एक होता है जीडीपी, एक होता है ग्रॉस वैल्यू एडेड। तो अगर जीवीए के टर्म्स में देखें तो एग्रीकल्चर और अलाइड सेक्टर, जो अलाइड सेक्टर है एग्रीकल्चर के, इन सब का टोटल मिला के हमारे टोटल इकोनॉमी में कितना परसेंट शेयर है, 2019-20 में 18.4% था, 2020-21 में यानी लेटेस्ट 20.2% है, यानी थोड़ा सा तो बेहतर हुआ है हमारी एग्रीकल्चर की स्थिति दोनों तरफ से हम अगर देखें, ठीक है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सवाल आपको इस एग्जाम में देखने को मिल सकता है। ARS के प्री में बहुत बार आता है, नेट UGC net पे बहुत आता है, ICAR net पे ये सवाल बहुत आता है, इसलिए मैंने कंपाइल करके आपके लिए रख दिया। लेटेस्ट है 2021 और सोर्स बहुत ऑथेंटिक सोर्स है, ये fourth advance estimate of production 2021 department of agriculture cooperation यानी ministry of agriculture farmers welfare की वेबसाइट के PDF से, यानी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इशू किया है वहां से मैंने ये कंपाइल किया है। तो फूड ग्रेन प्रोडक्शन यानी पूरा अनाज का उत्पादन हमारे देश में इन 2019-20 कितना था? 291.95 मिलियन टन्स। ये किस में है? ये डिजिट है मिलियन टन्स में। 2020-21 में 308.65 मिलियन टन्स, यानी 2020-21 में the food grain production कितना आंका गया है fourth advance estimate of production के अंतर्गत 308.65 million tons food grain production है। राइस का अगर हम देखें 2019-20 में 118.87, 2020-21 में 122.27 मिलियन टन्स। नोट कर लें, कभी कभी स्पेसिफिकली क्रॉप का पूछते हैं, फूड ग्रेन्स का तो आपको पता होना ही चाहिए। और मैंने आपको थोड़ा एक्स्ट्रा नॉलेज के लिए राइस का दे दिया, इंपॉर्टेंट क्रॉप्स का दिया। हालांकि बहुत सारी क्रॉप्स हैं हमारे देश में, लेकिन इंपॉर्टेंट क्रॉप्स का मैं आपको दे रहा हूँ। वीट पे 2019-20 में 107.86 मिलियन टन, 2020-21 में 109.52 मिलियन टन। न्यूट्री कोर्स सीरियल्स में 19-20 का आप नोट कर लें, मैं इसको रिपीट नहीं करता हूं, आपको लेटेस्ट वाला बताता हूं। जिनको 2019-20 का भी नोट करना है आप वीडियो पॉज कर लें और नोट कर लें। तो न्यूट्री कोर सीरियल का 2020-21 में हम देखें तो 51.15 मिलियन टन्स, मेज का 31.51 मिलियन टन्स। पल्सेस यहाँ पर ब्रॉड कैटेगरी है। अगर आप वेबसाइट पे ministry of agriculture farmers welfare के PDF download करेंगे और देखेंगे तो उन्होंने पल्सेस को कैटेगराइज किया है। सारी दालें हैं, है ना, चना दाल, अरहर, तूर, मूंग बीन, उड़द, सब सारी दालों का उन्होंने एस्टिमेट दिया है। तो टोटल पल्सेस का कॉलम होता है, यानी हमारे देश में टोटल दाल का उत्पादन कितना हुआ 2020-21 में 25.72 मिलियन टन्स। ऑयल सीड में देखिए, ऑयल सीड्स क्रॉप भी आप जानते हैं बहुत सारी हैं, तो 9 प्रकार के ऑयल सीड का डेटा अवेलेबल है। 9 ऑयल सीड जितनी भी हैं उसका टोटल ऑयल सीड प्रोडक्शन हमारे देश का 361.01 मिलियन टन्स। कॉटन कपास का 35.38 मिलियन बेल्स, इसको बेल्स बनाते हैं, इतना millions bales. Jute and mesta 9.55 million bales. Sugar cane 399.2 million tons. तो ये मिलियन टन्स में ये डिजिट है, यहां से आप नोट कर लें। और ये अगर आपको PDF चाहिए और डिटेल में पढ़ना है तो ये आपका लिंक है, इस लिंक को आप टाइप करेंगे, गूगल में भी लिख देंगे second advance estimate of 2021 ministry of agriculture and farmers welfare, so आपको यही PDF सबसे पहले आएगा। चलिए अब देखते हैं इंडिया का रैंक क्या है पूरे वर्ल्ड, विश्व के साथ अगर हम कंपेयर करें तो इंडिया का रैंक क्या आता है। तो India is the largest producer of milk, spices, millets, jute, ginger, banana, castor oil, mangoes, safflower, papaya, coconut, pea and okra. इसमें विश्व में हम नंबर 1 पे हैं, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। ठीक है, सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर इंडिया किसका है? वीट का, आपको पता ही है, चाइना के बाद, राइस का चाइना के बाद, टी का चाइना के बाद, शुगर केन का ब्राजील के बाद, अनियन का चाइना के बाद, पोटैटो का चाइना के बाद, गार्लिक का चाइना के बाद एंड सिल्क का चाइना के बाद। तो यहाँ देखिए चाइना ये इस मामले में भी हमसे आगे है, पॉपुलेशन में भी हमसे आगे हैं ये, और एग्रीकल्चर प्रोडक्शन भी कर रहे हैं क्योंकि बहुत हाईटेक एग्रीकल्चर इनके वहाँ होता है। तो फिर भी हमारा देश बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है। और आपको मैं बताऊं ओवरऑल अगर आप पूरा एग्रीकल्चर सिनेरियो देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि India is among top 5 countries of more than 80% of agriculture commodities, यानी 80% से ज़्यादा फसल हो या कृषि उत्पाद हो उसमें हम टॉप 5 कंट्रीज में से एक होते हैं। तो हमारा देश हरित क्रांति का सफ़र करते हुए यहाँ तक आया है, तो बहुत अच्छी सिचुएशन में हमारा प्रोडक्शन है। जो दूसरी बात यह है कि प्रोडक्टिविटी और availability of each and every crop to every citizen of country, वो दूसरी बातें हैं जिसमें हम थोड़ा पीछे हैं अभी। लेकिन प्रोडक्शन वाइज हमारा देश बहुत अच्छा कर रहा है, जबकि आपको पता है ज़मीनें घट रही हैं, एग्रीकल्चर के चैलेंजेस तो आप सबको पता है, फिर भी आप नोट कीजिए। तो ये इंपॉर्टेंट फिगर्स हैं, ये आपको पता होने चाहिए। अब अगर हम देखें, कभी कभी सवाल एग्जाम में पूछ लेता है कि हमारे देश का वो कौन से राज्य है जो इस क्रॉप को मैक्सिमम प्रोड्यूस कर रहा है, यानी the largest producer of sugar cane, the largest producer of potato कौन कौन से। तो इसमें एक झलक देख लेते हैं, आप नोट कर लीजिए। So largest producer of sugar cane Uttar Pradesh, potato Uttar Pradesh, tea चाय सबसे ज़्यादा आसाम, पैडी यानी rice West Bengal, wheat Uttar Pradesh, saffron Jammu and Kashmir, वो तो पता है वहीं होता है जम्मू कश्मीर में saffron, jute West Bengal, tobacco Andhra Pradesh, banana Tamil Nadu, onion Maharashtra, cashew nut Maharashtra. अब आपको लगेगा यार कितना याद करें हम। देखिए शुगर केन याद रख लीजिए, पोटैटो याद रख लीजिए, टी याद रख लीजिए, राइस याद रख लीजिए, वीट याद रख लीजिए, इतना तो आपको पता होना चाहिए मेरे हिसाब से, है ना। वैसे याद ये सब रख लीजिए, लेकिन ये क्रॉप्स इंपॉर्टेंट मेजर क्रॉप्स हैं तो पूछ सकता है। Cassava Tamil Nadu, black pepper Kerala, cotton, cotton याद रख लीजिए गुजरात, लीची बिहार, ये तो वैसे भी आपको पता है, garlic Madhya Pradesh, coffee Karnataka, large cardamom Sikkim. Spices में भी तो हमारा देश नंबर 1 है ना, spices, largest producer of spices among world. Bamboos Assam, small cardamom Kerala, chilli Andhra Pradesh, groundnut Gujarat, ये तो पता है, ग्राउंडनट का भी बहुत लोगों को पता है। तो ये इंपॉर्टेंट क्रॉप्स हैं और इसके लार्जेस्ट प्रोड्यूसर स्टेट है हमारे, 2021 में रैंक इनको किया गया है। अब देखिए क्रॉप्स में देखिए राइस में मैंने आपको बताया, राइस में आप याद रखिए यानी धान, राइस में लार्जेस्ट प्रोड्यूसर 2021 का, ये थोड़ा बदलता रहता है, कभी यूपी आगे रहता है, कभी आप देखेंगे आंध्र प्रदेश, कभी वेस्ट बंगाल, इन तीनों में हमेशा ऊपर नीचे थोड़े थोड़े मिलियन टन्स में अंतर है, राइट। तो राइस का जो रैंक है लार्जेस्ट प्रोड्यूसर किसने किया 2021 में? West Bengal, followed by UP, followed by Andhra Pradesh. Wheat में लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कौन रहा? Uttar Pradesh, followed by Punjab, followed by Haryana. बाजरा में राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र। ज्वार महाराष्ट्र, कर्नाटका, मध्य प्रदेश। आप इसका मैक्सिमम वाला भी याद रखेंगे तो भी बात बनेगी, आप मैक्सिमम वाला याद रखिए, है ना, दो तीन दो तीन कहाँ तक किस किस क्रॉप का याद रखेंगे, लेकिन मैक्सिमम वाला जरूर याद रखिए। और मेजर क्रॉप्स का, मेज में देखिए आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, राजस्थान। पल्सेस में मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश।
ओवरऑल ये अगर हम पूरे ओवरऑल सीरियल्स को देखें तो उत्तर प्रदेश लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है हमारे फूड ग्रेन्स का, followed by Punjab, followed by Madhya Pradesh. Sugar cane में देखें उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटका। कॉटन गुजरात, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश। आप पहला पहला याद रखें, मैक्सिमम वाला याद रखें। Coffee maximum Karnataka, tea maximum Assam, silk maximum Karnataka, rubber maximum Kerala, tobacco maximum Andhra Pradesh, right. Groundnut Gujarat, soybean Madhya Pradesh, सबको पता है, mustard Rajasthan, sunflower Karnataka, and overall total oil seeds का अगर हम देखें तो मध्य प्रदेश सबसे आगे है इसके प्रोडक्शन पे। आप अगर डीप में पढ़ना चाहते हैं, बिल्कुल अच्छे से तैयारी करना चाहते हैं तो आप पॉज कर लें और ये अदर रैंक्स भी और नोट कर लें। अब क्रॉप्स में देखें, खासतौर पे हम हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स यानी फलों की बात करें तो देखिए हमारे कौन कौन से राज्य सबसे आगे। बनाना हाईएस्ट प्रोडक्शन कौन कर रहा है? तमिलनाडु कर रहा है। गुआवा मध्य प्रदेश कर रहा है, ग्रेप्स महाराष्ट्र कर रहा है, एप्पल जम्मू एंड कश्मीर। ये मैं बातें बताता हूँ, बहुत सारे बच्चे पूछते हैं सर इतना डीप क्यों बता रहे हैं, लेकिन एक ही एग्जाम नहीं है ना आपके सामने, आपको अपना करियर सेट करना है। ICAR T1 का एग्जाम आप दे रहे हैं, आपने PCS का एग्जाम भी भरा होगा, बहुत सारे बच्चों ने SSC का दे रहे होंगे, ये कहीं ना कहीं काम आएगा। आप UGC net का देंगे, ICAR net का देंगे, एग्रीकल्चर वाले बच्चे ARS का देंगे, तो ये सारे प्री में नेट में पूछे जाते हैं ये सवाल, ठीक है। तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, areca nut Karnataka, orange maximum production Punjab, लीची बिहार, मैंगो उत्तर प्रदेश, मौसम्बी Maharashtra, papaya Andhra Pradesh, pineapple Karnataka, pomegranate Maharashtra and sapota और chikoo Andhra Pradesh. So largest fruit producing state of India, यानी अगर हम फ्रूट्स की बात करें तो मैक्सिमम फ्रूट प्रोडक्शन हमारे देश में 2021 में कहाँ से हुआ? आंध्र प्रदेश से हुआ, followed by Maharashtra, followed by Uttar Pradesh, Madhya Pradesh. आप याद रखिए आंध्र प्रदेश हमारा नंबर 1 पे रहा फ्रूट प्रोडक्शन के मामले में, ठीक है। वेजिटेबल के मामले में नंबर 1 पे कौन रहा? उत्तर प्रदेश रहा, ठीक है। सेकंड कौन रहा? वेस्ट बंगाल रहा। थर्ड मध्य प्रदेश रहा, बिहार रहा उसके बाद। तो आप याद रखिए वेजिटेबल्स में हाईएस्ट प्रोडक्शन किसने किया? उत्तर प्रदेश। फ्रूट्स में Andhra Pradesh. So India is the largest producer, consumer and exporter of spices, आपको पता ही है मसालों के लिए हमारा देश विख्यात है पूरे विश्व में। India is the largest producer of coconut का भी हम प्रोडक्शन है, और मैक्सिमम कहाँ होता है? केरला में, सबसे ज़्यादा कोकोनट केरला में। अब हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन का भी मैं बहुत बार देख रहा हूँ कि सवाल पूछे जा रहे हैं और गवर्नमेंट का बहुत जोर भी है हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन को बढ़ाने में। तो 2020-21 के सेकंड एडवांस एस्टिमेट्स के आधार पे टोटल हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन हमारे देश का कितना हुआ? 329.86 मिलियन टन, ये नोट कर लें आप, ठीक है। टोटल फ्रूट प्रोडक्शन 102.76, क्योंकि हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन जब हम कहते हैं तो इसमें वेजिटेबल भी इंक्लूड हो जाता है, और फ्रूट प्रोडक्शन की बात करें केवल फ्रूट तो 102.76 million ton. Vegetable production 196.27 million ton. Total onion production 26.92 million ton प्याज हुआ। पोटैटो की बात करें 53.69 मिलियन टन। टोमेटो की बात करें 21 million ton. Total plantation crop जो है 16.60 मिलियन टन। और स्पाइसेस मसाले कितने हुए 10.54 मिलियन टन। तो ये हॉर्टिकल्चर एस्टिमेट्स हैं, ये भी आप इंपॉर्टेंट आप नोट कर लें। अब हम आ जाते हैं लाइव स्टॉक्स की तरफ में। हम आ जाते हैं दुग्ध उत्पादन, अंडा उत्पादन, मीट उत्पादन हमारे देश का, इसमें भी हम लीडर हैं पूरे विश्व के सामने, ठीक है। तो टोटल लाइव स्टॉक पॉपुलेशन यानी टोटल लाइव स्टॉक की पॉपुलेशन की संख्या कितनी है, 536.76 मिलियन हमारे पास है। ये 220 का ही है और ये लेटेस्ट है, यही अभी कंपाइल हुआ है, यही रिपोर्ट भी वेबसाइट पे है। India rank first in milk production, पूरे विश्व में हम दुग्ध उत्पादन में सबसे आगे हैं, 198.44 मिलियन टन, ठीक है। मीट प्रोडक्शन 8.60 मिलियन टन। अब अगर हम देखें टोटल एग प्रोडक्शन, अंडा उत्पादन हमारे देश में कितना हुआ, 114.38 बिलियन, ठीक है। तो share in total milk production अगर हम देखें, कौन सा राज्य सबसे ज्यादा दुग्ध उत्पादन कर रहा है, Uttar Pradesh followed by Rajasthan. Egg में Andhra Pradesh followed by Tamil Nadu. Meat production में हाईएस्ट कौन है, Uttar Pradesh followed by Maharashtra. Wool production में Rajasthan followed by Jammu and Kashmir. Okay, so highest state wise production population आप देखें, लार्जेस्ट लाइव स्टॉक पॉपुलेशन कहाँ की है, उत्तर प्रदेश में हाईएस्ट है। Poultry population highest Tamil Nadu. Milk producing state Uttar Pradesh. Highest per capita availability of milk, देखिए एक होता है मिल्क उत्पादन, दुग्ध उत्पादन हो गया, उसके बाद दूध अवेलेबल लोगों को कितना हो पा रहा है, यानी पर पर्सन प्रति व्यक्ति पे दूध उत्पादन करने के बाद दूध कितना अवेलेबल हो रहा है हर व्यक्ति के लिए। तो हाईएस्ट पर कैपिटा अवेलेबिलिटी किसके पास है सबसे ज़्यादा, Punjab. Highest egg producing state कौन है, आंध्र प्रदेश सबसे ज़्यादा अंडे उत्पादन कर रहा है राज्यों के लिस्ट पे। और highest egg per capita availability Andhra Pradesh की ही सबसे ज़्यादा है, ठीक है। हाईएस्ट मीट प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन है हमारे देश का, उत्तर प्रदेश। और highest per capita availability of meat Telangana की सबसे ज़्यादा है। कैटल पॉपुलेशन हाईएस्ट कहाँ है, West Bengal. Buffalo population Uttar Pradesh, sheep population Telangana and goat population Rajasthan, ठीक है। तो ये आप बात कर लें। अब ये तो कुछ स्टैटिस्टिक्स दे दिए मैंने, ये स्टैटिस्टिक्स आप देखिए, इन हेड्स पे आप अपने को और अपडेट कर सकते हैं। आर्टिकल्स आते हैं, आप the Hindu editorial में देखेंगे, ministry of agriculture farmers welfare की वेबसाइट्स पे अपडेट पड़े हैं। तो मुझे जो इंपॉर्टेंट लगे वो मैंने लिस्ट डाउन कर लिए थे आपके लिए, और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए। अब हम थोड़े से कुछ इंपॉर्टेंट स्कीम्स भी देख लेते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम्स एग्रीकल्चर में रिलीज की गई, उनसे भी कुछ कुछ सवाल आ सकते हैं करंट अफेयर्स के अंदर। तो कुछ इंपॉर्टेंट एग्रीकल्चर स्कीम्स हम देखें तो सबसे पहले है प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। बार बार आप सुनते होंगे, इसका जिक्र होता है। कब रिलीज की गई, अप्रैल 2015। अब देखिए दोस्तों, सवाल किस तरह से बनते हैं। सवाल ऐसा बन सकता है, which of the following statement is not true about Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana.
तो कुछ आपस आजकल अपडेट भी हुआ होगा इस स्कीम पे, तो वो भी एक स्टेटमेंट फ्रेम कर देंगे। और ये सारी बातें आपको पता होना चाहिए। तो आपको जो गवर्नमेंट स्कीम पता कर रहे हैं उसका ऑब्जेक्टिव पता होना चाहिए, वो स्कीम क्यों लॉन्च हुई है और कौन से ईयर में लॉन्च हुई थी, और अभी अगर उसमें कुछ नई हलचल हुई है, कुछ नया पॉइंट्स आया है, तो वो भी आपको पता होना चाहिए। तो प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना launch in April 2015, centre state will be 75:25%, इनका यानी सेंटर इसमें 75% बजट देगा, स्टेट 25% का देगा, ठीक है। In case of the north eastern region this ratio will be change to 90 to 10, ठीक है। अब ये मर्जर हुआ, यानी ये तीन स्कीम जो हैं, इन तीन स्कीम के मर्ज करके इन्होंने प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना बना दी। तो ये आप नोट कर लेना, ठीक है। ये तीन इंपॉर्टेंट स्कीम्स थी जिनको मर्ज करके ये स्कीम बना दी। अब इसके तीन कंपोनेंट क्या क्या हैं, ये इसके तीन कंपोनेंट हैं, थोड़ा बहुत पता होना चाहिए, जिसमें बार बार आप देखते होंगे हमारे ऑनरेबल पीएम बार बार इस बात को बोलते हैं मंचों से, हर खेत को पानी, ठीक है, ठीक है, वाटर शेड और पर ड्रॉप मोर क्रॉप, बार बार ये जो बोला जाता है, देखिए ये इसके कंपोनेंट हैं कृषि सिंचाई योजना के, पर ड्रॉप मोर क्रॉप एंड हर खेत को पानी, ठीक है, ठीक है। दूसरा आता है परंपरागत कृषि विकास योजना, ठीक है, ये 2015 में लॉन्च की गई। It is an extended component of soil health management under centrally sponsored National Mission on Sustainable Agriculture, ठीक है। जो राष्ट्रीय मिशन है सस्टेनेबल एग्रीकल्चर का, टिकाऊ खेती का, उसके अंतर्गत जो सॉइल हेल्थ मैनेजमेंट है, मृदा स्वास्थ्य प्रबंधन की जो बात होती है, तो 2015 में ये रिलीज हुई और उसी को एक्सटेंड किया गया इसके नाम से। इसका एम क्या है इस स्कीम का? Supporting and promoting organic farming, reduction in dependence on fertilizer and agriculture chemicals. अब सवाल किस तरह से फ्रेम हो सकता है, देखिए, the which of the following schemes support and promote organic farming and reduce independence on fertilizer, तो आंसर will be परंपरागत कृषि विकास योजना, ठीक है। इस तरह से सवाल बन सकते हैं। इसमें जो सेंट्रल स्टेट का रेशियो है वो कितना है, 60:40, north eastern and Himalayan states के लिए 90:10, and for union territory 100% centrally funded scheme रहेगी। प्रधानमंत्री कृषि विकास योजना is being implemented by, कौन इंप्लीमेंट कर रहा है इसको? Organic farming cell of the integrated nutrient management of ministry of agriculture, यानी डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर कोऑपरेशन इसको कर रहा है। ये एक बात इंपॉर्टेंट नोट करने की है। देखिए 2016 में सिक्किम को फुली ऑर्गेनिक स्टेट डिक्लेयर किया गया था, ये इतना अच्छे से हाईलाइट करके मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। And the first and the only state in India, इसको ऑर्गेनिक स्टेट घोषित किया था, first state to be declared as organic it is Sikkim in 2016, ठीक है। अब आता है बहुत ही इंपॉर्टेंट स्कीम जो आपने बार बार सुनी होगी, सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम, ठीक है। सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम बहुत जोर है इसमें। It is launch by ministry of agriculture farmers welfare on 2015, ठीक है। ये कितने न्यूट्रिएंट्स, देखिए ये एक क्वेश्चन बनता है, यानी सॉइल हेल्थ कार्ड कितने न्यूट्रिएंट्स की जांच करता है मिट्टी में यानी मृदा में, तो 12 न्यूट्रिएंट्स, 12 पोषक तत्वों की जांच करता है। कौन कौन है? pH, electrical conductivity, organic carbon, nitrogen, phosphorus, potassium, sulphur, zinc, boron, iron, manganese, copper of the farming holdings. ठीक है, ये 12 इसके तत्व हैं जिसकी ये जांच करता है। ठीक है, ये सारे फार्मर्स को प्रोवाइड किया एट इंटरवल ऑफ 3 इयर्स। हर 3 साल के में हर सारे किसानों को ये अपडेटेड होकर मिलेगा सॉइल हेल्थ कार्ड। ठीक है, village youth and farmers up to 40 years of age are eligible to set up soil health laboratories, यानी 40 साल तक के युवा इनकी लेबोरेटरी भी अपने गांव में स्थापित कर सकते हैं, यानी एग्री एंटरप्रेन्योरशिप है ना, उद्यम विकास के लिए ये बनाया गया। ठीक है, ये देखिए मैंने कुछ आंकड़ा और दे दिया कि कितने करोड़ कार्ड्स अभी तक डिस्ट्रीब्यूट हो गए हैं, तो ये थोड़ा डेटा इस बारे में बताता है। ठीक है, then इसके बाद बहुत इंपॉर्टेंट योजना है जो बहुत चर्चा में भी रहती है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। ठीक है, फसल बीमा योजना, ठीक, कब लॉन्च हुई? अप्रैल 2016 में लॉन्च हुई। क्या जो लॉन्च हुई कौन से रूप को मॉडिफाई करके लॉन्च हुई? Modified national agriculture insurance scheme और weather based crop insurance scheme, national agriculture insurance scheme. जो उस समय इंश्योरेंस स्कीम चल रही थी तीन, इन तीन को मर्ज किया 2016 में, नया नाम दिया प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। और कौन कौन सी क्रॉप इसके अंदर कवर होती हैं? Annual commercial, annual horticultural, oil seed and food crop, cereals, millets and pulses are covered. The Krishi Kalyan Kosh fund the entire scheme, यानी कृषि कल्याण कोष है जो भारत सरकार का, उससे इस स्कीम का पैसा आता है। ठीक है, इसके अंदर क्या क्या कवर होते हैं? Natural calamities like landslide, hailstorm, calamities leading to loss of yield like floods, dry spells, drought, pest infestation and losses occurred after harvesting of crops. ये नुकसान किसान के ये कवर करती है। बीमा है ना, ये फसल का बीमा है। Farmer has to pay a maximum premium. ये देखिए, ये क्वेश्चन है, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकता है। देखिए क्या प्रीमियम देना होता है फार्मर को, मैक्सिमम प्रीमियम देना होता है 2% फॉर खरीफ। ये पूछता है the rate of the premium for kharif and rabi respectively, तो 2% for kharif, 1.5% for rabi food and oil seed crops and 5% for annual commercial and horticulture crops. ठीक है, तो rabi food and oil seed crop kharif में कितना है इसका? 2%, 1.5% for rabi and 5% for annual commercial and horticulture crops. ये तीन इसके प्रीमियम के परसेंटेज हैं जो आपको पता होने चाहिए। फिर देखते हैं प्रधानमंत्री अन्नदाता आय संरक्षण अभियान। ठीक है, प्रधानमंत्री आशा स्कीम है। ठीक है, it is launched in September 2018। ठीक है, और इसको रिन्यूमरेटिव प्राइसेस फार्मर्स को देने के लिए ये लॉन्च हुई। ठीक है, इसके अंदर तीन इंपॉर्टेंट बात हैं। प्राइस सपोर्ट स्कीम, यहाँ से थोड़ा सा पढ़ लीजिए, price deficiency payment scheme and pilot of private procurement and stock list scheme PPPS। ठीक है, तो ये थोड़ा सा यहाँ से पढ़ लीजिए। ठीक है, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि, ठीक है, ये बार बार इसका जिक्र होता है, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि। तो PM Kisan was launched on February 24 in 2019। ठीक है, For all state except West Bengal को छोड़ के ये सारे स्टेट्स के लिए लॉन्च हुई। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है with 100% funding from government of India, ठीक है। और इसमें क्या बात कही गई कि 6,000 रुपये per year in 3 equal installment directly into the bank account of all land holding farmers irrespective of the size of their land holding, यानी हर किसान को 6-6 हज़ार रुपये हर साल दिए जाएंगे, इरिस्पेक्टिव यानी उनकी खेत उनकी जोत के साइज को ना देखते हुए सभी को दिए जाएंगे 6,000 रुपये एक साल में 3 इक्वल इंस्टॉलमेंट में, ठीक है। Supplement the financial need, small and marginal farmers को ये फाइनेंशियल हेल्प करता है। The entire responsibility, ये जो किसान किन के अकाउंट्स में जाएंगे वो किसके पास है, स्टेट गवर्नमेंट ने वो नाम देने हैं। और इसका एक ऐप भी बना था, PM किसान मोबाइल ऐप, ठीक है। अब आता है प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना। मान धन योजना PMKMDY launched in 2019 में लॉन्च हुई। 5 crore small and marginal farmer, छोटे किसान जो हैं उनके लिए अब मिनिमम उनको पेंशन देने के लिए, ठीक है, उनको पेंशन देने के लिए। तो सवाल ये बन सकता है, the scheme which ensures the minimum pension to small and marginal farmers is, so answer will be Pradhan Mantri Kisan Maan Dhan Yojana, ठीक है। 3,000 रुपीज़ की pension per month who attains the age of 60 years की इसमें इंश्योर हुई थी। और कुछ बातें हैं ये आप पढ़ लीजिए इसको पॉज करके। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको इस स्कीम के रख दिए। सो अगला एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है e national agriculture market, right. आपको पता है कि फार्मर जब अपना प्रोड्यूस लेके जाता था पुराने टाइम पर तो वहाँ मंडीज़ होती थी। मंडीज़ में मिडिलमैन यानी जिनको कच्चा आड़त पक्का आड़त कहते थे हम लोग, और बिचौलिए होते थे, वो रेट तय करते थे और किसान को पता नहीं होता था कि मंडी में क्या रेट चल रहा है। तो अब घर बैठे किसान को पता चल सकता है कि किस मंडी में क्या रेट चल रहा है। उसके लिए जो इनिशिएटिव लॉन्च किया गया उसको कहा गया ई नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट, यानी मार्केट को ई नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट बनाया जाएगा। तो ई नैम इसका नाम है। तो ई नैम को कब लॉन्च किया गया? 14 अप्रैल 2016। बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए। एंड इसका उद्देश्य क्या था कि जो APMC market हमारी ऑलरेडीज हैं, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केटिंग कमिटीज़, इनको इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से इनके सारे रेट्स किसान को पता चल सके, होलसेल प्राइस, राइट, ठीक है। और ये आप और एक्स्ट्रा बातें हैं इसके बारे में ये पढ़ लीजिए। तो ये इनिशिएटिव भी बहुत इंपॉर्टेंट है गवर्नमेंट का। और इसके नए फीचर्स इसमें ऐड किए गए हैं। कोविड पेंडेमिक के समय 3 नए इसमें कंपोनेंट्स लगाए गए। एक था negotiable ware house receipt system, यानी जो रिसिप्ट मिलती है वेयर हाउसेस से वो भी इलेक्ट्रॉनिक जनरेटेड मिलने लगी थी किसानों को, ठीक है। FPO trading module and third is launch of logistic module. ये 3 इंपॉर्टेंट कंपोनेंट इसमें ऐड किए गए। तो ये डिटेल में आप पॉज कर लें और इसको नोट कर लें, आपके संज्ञान में मैं लेके आया कि ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फिर आपने देखा होगा 2020 में स्पेशल पैकेज की घोषणा की गई थी, है ना, 1.363 lakh crore for agriculture and allied sector. उसमें हल्का सा आइडिया ले लीजिए किस किस में था। उसमें एक एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर फंड बनाने की बात की गई थी यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर द्वारा।
जिसके लिए 1 लाख करोड़ रुपए का एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर फंड की इन्होंने बात कही थी। तो ये इंपॉर्टेंट है, जिसमें फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशंस की भी बात की गई थी और आपको पता है कि गवर्नमेंट ने टारगेट सेट किया है 10,000 फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन बनाने का, ठीक है। तो ये थोड़ा सा देख लीजिए। Support to micro food enterprises की बात की गई थी, इसमें 1.63 लाख करोड़ का पैकेज दिया गया था। सपोर्ट फिशरीज को सपोर्ट की बात की गई थी, 20,000 करोड़ का पैकेज दिया गया था। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना लॉन्च की गई थी। सपोर्ट टू एनिमल हस्बेंड्री की बात थी, जिसमें specially foot and mouth disease जो कैटल्स में आती है उसके लिए बात की गई थी और इसके लिए इन्होंने बजट आवंटित किया था। तो ये आइडिया थोड़ा सा होना चाहिए, हो सकता है इससे ऑब्जेक्टिव आपका आ जाए या किसी और एग्जाम में ये जरूर नॉलेज काम आएगा, ठीक है। हर्बल कल्टीवेशन की बात की थी, 4,000 करोड़ रुपया का इसमें फंड रखा गया था। 500 crore for bee keeping initiative यानी मधुमक्खी पालन एंड ऑपरेशन ग्रीन्स, इन सब के लिए इन्होंने इसमें बजट का प्रोविजन रखा था। तो ये भी इंपॉर्टेंट बात है। इसके अलावा कुछ मोबाइल ऐप्स थे हैं अभी भी जो कार्य कर रहे हैं और कुछ कोविड के टाइम पे एक ऐप लॉन्च किया गया था। तो ये ऐप्स का नाम और इनके स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव, किस काम के लिए ये ऐप है, ये भी कुछ क्वेश्चंस आजकल मैं देख रहा हूँ बहुत सारे एंट्रेंस एग्जाम में आ रहे हैं। तो एक ऐप था कृषि किसान रथ ऐप, ठीक है। किसान रथ ऐप मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया अप्रैल 17, 2020 में। क्यों किया गया? क्योंकि कोविड लॉकडाउन था, बाहर नहीं आ सकते थे किसान, तो इनको अपना transportation of food grains and perishable during lockdown, lockdown के टाइम पर अपने फूड ग्रेन्स का ट्रांसपोर्टेशन मंडी तक करना, उसके लिए बुकिंग लेना ऑनलाइन, तो वो ऐप का लॉन्च किया गया था। तो अगर इस तरह का सवाल आता है तो उसका आंसर है किसान रथ ऐप, ठीक है। 8 लैंग्वेजेस में इसको लॉन्च किया गया था और इसमें more than 5 lakh trucks and 20,000 tractors इसमें डिप्यूट किए गए थे, जो किसानों का सामान ऑनलाइन बुक हो रहा था, कौन से किसान को कहाँ से कहाँ मूव करना है, और ऑनलाइन ही ट्रैक्टर उनके घर से सामान उनके फील्ड से उठा के ले जा रहा था मंडी तक। तो किसान रथ ऐप। किसान सुविधा ऐप अभी मिनिस्ट्री का जो है अभी भी फार्मर्स के पास डाउनलोडेड रहता है, बहुत इंपॉर्टेंट और यूजफुल ऐप है। And this is an app department of agriculture and cooperation, ministry of agriculture and farmers welfare द्वारा लॉन्च है। तो ये आ सकता है ना, which of the following app is related to agriculture released by ministry of agriculture farmers welfare, Kisan Suvidha app. इसमें क्या क्या मिलता है? वेदर, डीलर्स का detail, market price, plant protection, agro advisories, contact Kisan call centres, soil health card, cold storage and godowns का डिटेल्स इस ऐप में मिलता है। एक और ऐप है जो हमारे इंस्टीट्यूट IRI new Delhi का है, पूसा कृषि ऐप, ठीक है, पूसा कृषि ऐप। तो Indian Council of Agriculture Research ने इसको डेवलप करवाया है। इसमें फार्म मशीनरी और हमारे IRI की सारी टेक्नोलॉजीज फार्मर्स के लिए अवेलेबल हैं। तो ये ऐप भी आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और देख सकते हैं उसमें क्या क्या ये वो है इंपॉर्टेंस इन्फॉर्मेशन मिल रही है। तो कुछ और इंपॉर्टेंट स्कीम्स हैं, वो भी एक बार थोड़ा सा देख लीजिए। समग्र ग्राम्य उन्नयन योजना, ठीक है, डबल फार्मर इनकम आसाम से रिलेटेड है। सूर्य शक्ति किसान योजना गुजरात से रिलेटेड है, सोलर पैनल्स की, है ना। 2015 में urea manufacture mandated neem coated urea, जो अगेन हमारे इंस्टीट्यूट की ही टेक्नोलॉजी है, इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट ने ही डेवलप किया है, उससे इसका 35% टू 75% प्रोडक्शन को बढ़ाने की बात की गई यूरिया मैन्युफैक्चर की, ठीक है। Ministry of agriculture farmers welfare has approved 2 ordinances। ये तो जो 3 किसान बिल थे, ये उसके उस समय मैंने ये पीपीटी बनाया था, तो ये किसान ऑर्डिनेंसेस थे और ऑर्डिनेंसेस किसान बिल बने, वो लॉन्च हुए, पूरे देश में एजिटेशन हुआ, आपको पता है, और वो सरकार ने वापस भी ले लिए, ये सब आपको पता है, ठीक है। तो दोस्तों हमें Indian Council of Agriculture Research की ये वेबसाइट है जो मैंने खोल रखी है, यहाँ से भी कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको नोट करनी चाहिए। तो आइए मैं करता बताता हुआ जाता हूँ आपको क्या क्या इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं, उनको आप डिटेल में पढ़ लीजिएगा और कुछ चीज़ें मैं भी एक्सप्लेन कर दूंगा। तो आप देखेंगे ये हमारा होम पेज है ICAR का। तो इसमें 2-3 बात हैं जो मैं सेकंड पार्ट में कुछ लेके आऊँगा। एक तो इसमें आप देखेंगे ICAR significant achievements, ये वाला जो दिख रहा है ICAR significant achievement 2019 to 21, इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इस पीडीएफ से जो मैं नोट डाउन कर रहा हूँ। तो ये जो मैं करंट अफेयर्स का सेकंड पार्ट डालूंगा एग्रीकल्चर का, जिसमें मैं कुछ और चीज़ें भी इंक्लूड करूँगा, उसमें इससे मैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भी उसमें रख दूंगा। आज हम देखते हैं अभी हम कि वेबसाइट से कौन कौन सी चीज़ें हमें पढ़नी है, ठीक है। तो वेबसाइट से सबसे पहले आप इधर आइए, देखिए welcome to ICAR में यहाँ पर जब आप नीचे आते हैं तो आपको मिलता है अबाउट अस। तो ICAR क्या है, कौन सी ईयर में बना, ये यहाँ पर से आप पढ़ सकते हैं, अबाउट अस देख सकते हैं, ठीक है। विजन डॉक्यूमेंट्स हैं, 2050 विजन, 2030 विजन इसमें है। एनुअल रिपोर्ट रिसेंट वाली थोड़ा बहुत आप देख सकते हैं। एक चीज़ जो मैं डिस्कस करना चाहता हूँ आपके साथ वो है इंस्टीट्यूट। कुछ सवाल, एक दो सवाल आपको दिख सकते हैं कि कौन सा इंस्टीट्यूट कहाँ स्थित है इस बारे में, तो आप इस लिस्ट से यहाँ पर से क्लिक करके जहाँ से मैंने किया वहाँ पर से आप देख सकते हैं। तो इसमें से कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हम देखते हैं। ये आपको सब पता है, Indian Agriculture Institute New Delhi, National Dairy Research Institute Karnal में है, Indian Veterinary Research Institute Izzatnagar Bareilly में, Central Institute of Fisheries Education Mumbai में। और ये चारों डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ भी हैं, यानी ये एमएससी और पीएचडी को डिग्रीज भी दे रही हैं और यहाँ पठन पाठन का कार्य भी होता है रिसर्च के साथ। अब इसके अलावा इंस्टीट्यूशंस हैं जो ICAR के 65 हैं। तो देखिए सेंट्रल आइलैंड एग्रीकल्चर इंस्टीट्यूट कहाँ है, पोर्ट ब्लेयर, ठीक है। Central Arid Zone Research Institute Jodhpur, Avian Research Institute Izzatnagar, Central Inland Fisheries Institute Barrackpore, Central Institute of Brackish Aquaculture Chennai. तो ये सारे इंस्टीट्यूट हैं, यहाँ पर से आप देखते रहिए। तो ये देखिए Central Institute for Research on Goats Makhdoom, Agriculture Engineering Bhopal, Indian Institute of Central Institute for Arid Horticulture Bikaner, Central Institute of Cotton Research Nagpur, Central Institute of Fisheries Technology Cochin. तो ये आप देखिए, यहाँ से आपको ये जो लिस्ट है, आप पॉज कर लें वीडियो को या ICAR की वेबसाइट पर चले जाएं, वहाँ से ये एक लिस्ट है, यहाँ से आप जरूर देख लें कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट्स, ठीक है, मेजर इंस्टीट्यूट देख लें। और ख़ासतौर पे कुछ इंस्टीट्यूट जो नए बने हैं वो आपको पता होने चाहिए कि कौन कौन से नए बने हैं। मैं आपको हाईलाइट कर देता हूँ। जैसे बहुत बार मैंने देखा है एग्जाम्स में कौन कौन से इंस्टीट्यूट्स आते हैं, जैसे Indian Institute of Vegetable Research Varanasi, बहुत बार एग्जाम्स में मैंने देखा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। National Institute of Biotic Stress Management Raipur, note कर लीजिए, ठीक है। National Institute of Abiotic Stress Management Malegaon Maharashtra, ये बहुत इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट है, ये नोट कर लीजिए, ये हो सकता है आपको देखने को मिले क्योंकि रिसेंटली ये इनॉग्रेट हुए हैं ये इंस्टीट्यूट, तो इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नए इंस्टीट्यूट है ICAR के, ठीक है। Then और आप देखिए कौन कौन से इंस्टीट्यूट हैं इंपॉर्टेंट, यहाँ से नोट करते हुए चले जाइए, तो ये इंस्टीट्यूट से भी आपको बहुत सारे सवाल दिखेंगे। देखिए IRI Jharkhand मैंने आपको बताया था, IRI ने एक आसाम में और एक झारखंड में IRI like institute government ने डिसाइड किया था, तो Indian agriculture research institute Hazaribagh Jharkhand में भी खुल चुका है, तो ये भी नोट कीजिए। Indian national institute for plant technology New Delhi, ये भी नोट कीजिए। तो ये जो लिस्ट है 65 इंस्टीट्यूट की, ये भी एक बार देख लीजिए कि कौन सा इंस्टीट्यूट कहाँ है, ये भी इंपॉर्टेंट है नोट करना, ठीक है। Then इसके बाद नेशनल रिसर्च सेंटर्स हैं हमारे 14, ठीक है, कहाँ कहाँ पर है, कौन कौन सी क्रॉप का नेशनल रिसर्च स्टेशन कहाँ पर है, बनाना का त्रिची, ग्रेप्स का पुणे, लीची का मुजफ्फरपुर, पोमग्रेनेट का सोलापुर, कैमल का बीकानेर, इक्वाइंस का हिसार, मीट का हैदराबाद, मिथुन का नागालैंड, ऑर्किड्स का सिक्किम, पिग का गुवाहाटी, सीड स्पाइसेस का अजमेर, याक का वेस्ट केमांग, है ना, पेस्ट मैनेजमेंट का न्यू दिल्ली, और इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट का IPM का, और Mahatma Gandhi integrated farming system farming research institute Motihari. तो ये आप नोट कर लीजिए, ये NRCs हैं हमारे देश की 14। Then इसके बाद नेशनल ब्यूरो हैं 6, ये नेशनल ब्यूरो कहाँ कहाँ है ये आप नोट कर लीजिए, ये पोर्शन भी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में देखने को मिलता है, एक दो सवाल आ सकते हैं। Then project directorates हैं हमारे 13, तो कौन सा प्रोजेक्ट डायरेक्टरेट कहाँ है ये थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए, तो थोड़ा सा समय निकाल के ये लिस्ट भी आप अपडेट करते हुए नोट कर लीजिए कौन सा प्रोजेक्ट डायरेक्टरेट है। तो प्रोजेक्ट डायरेक्टरेट 13 है, नेशनल ब्यूरो 6 है, और नेशनल सेंटर रिसर्च सेंटर 14 है, और आपके इंस्टीट्यूट 65 है, डीम्ड यूनिवर्सिटी 4 है, ठीक है। तो ये यहाँ पर वेबसाइट पे है, इसको थोड़ा सा समय निकाल लें, ठीक है। तो इसके बाद एक बात तो ये हो गई, एक मैं आपको दिखाना चाहता हूँ ये agriculture technology application research institute, ठीक है, जो हमारे देश में कृषि विज्ञान केंद्र हैं जिनको KVKs कहा जाता है, वो KVKs को डिफरेंट जोन्स में बांटा है हमारे ICAR ने, और उन डिफरेंट जोन्स में अटारीज हैं, ठीक है। इनका पहले नाम ZPT था, जोनल प्रोजेक्ट डायरेक्टरेट था इनका नाम। इनका कार्य होता है KVK कैसे कार्य कर रहा है, उस जोन में जो KVKs हैं उनका परफॉर्मेंस अप्रेजल करना, उनका परफॉर्मेंस इवेल्युएट करना। तो KVK responsible रहते हैं इनको जवाबदेही के लिए, अपना परफॉर्मेंस इनको बताते हैं और इनका काम होता है इवेल्युएट करना। अब इनका नाम बदल के क्या रख दिया गया है, agriculture technology application research institute, ठीक है। तो जोन 1 कहाँ है, लुधियाना। जोन 2 कहाँ है, आपका काजरी के कैंपस में राजस्थान, ठीक है, जोधपुर। जोन 3 कहाँ है, उत्तर प्रदेश यानी कानपुर, ठीक है। जोन 4 का कहाँ है, पटना यानी बिहार। जोन 5 का कहाँ है, वेस्ट बंगाल कोलकाता, ठीक है। जोन 6 का कहाँ है? गुवाहाटी। जोन 7 का कहाँ है? मेघालय। जोन 8 का कहाँ है? पुणे। जोन 9 का कहाँ है? मध्य प्रदेश। जोन 10 है आपका तेलंगाना क्रीड़ा कैंपस, और जोन 11 है आपका कर्नाटका बेंगलोर, ठीक है। तो यानी 11 अटारीज हैं, ठीक है, ये देख लें। इन अटारीज के बाद अब हम एक देखते हैं केवीकेस। अब हम ये देखेंगे किस अटारी के अंदर कितने केवीकेस है जोन के। तो जोन 1 जो लुधियाना है उसके अंदर कितने केवीकेस है? 70 केवीकेस, ठीक है, कृषि विज्ञान केंद्र। सेकंड जोन जोधपुर में 66 केवीकेस, जोन 3 में कानपुर में 86 केवीकेस, और ये नोट करेंगे कानपुर का इसमें हाईएस्ट नंबर ऑफ केवीकेस है। तो सवाल बार बार मैंने देखा जेआरएफ में the highest level number of KVKs are present in zone 3 Kanpur, ठीक है। Then zone 4 Patna 68 KVKs, Kolkata 59 KVKs, Guwahati 47 KVKs, Barapani 43 KVKs, Pune 81 KVKs, Jabalpur 82 KVKs, Hyderabad 75 KVKs and Bangalore 48 KVKs। तो टोटल केवीकेस कितने हैं ये भी सवाल आता है। The total number of KVKs in India presently are 725, ठीक है। और गवर्नमेंट का होता है कि हर डिस्ट्रिक्ट में एक केवीकेस होना ही चाहिए। अब गवर्नमेंट चाहती है हर डिस्ट्रिक्ट में दो दो केवीकेस की तरफ को भी बढ़ रही है, तो 725 केवीकेस हैं। तो आपने agriculture technology application research institute देख लिया, कृषि विज्ञान केंद्र देख लिया, ठीक है। यहाँ से ये इंपॉर्टेंट है। जो एनुअल रिपोर्ट्स और जो इनका अचीवमेंट्स का पीडीएफ डला है उसमें जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो मैं अलग एक पीपीटी पार्ट सेकंड में लेके आऊँगा। फिर देखिए एक सवाल जो उठता है, consortium for e resources in agriculture, ठीक है। तो ये पढ़ना बहुत ज़रूरी है। मैं इसको जूम कर लेता हूँ आपके लिए सो that ये आपको अच्छे से दिखाई दे। देखिए, consortium for e resource in agriculture popularly known as SEHRA is an e-consortium of agriculture libraries under ICAR for National Agriculture Research and Education System. It is established in November 2007। और इसमें क्या है इस कॉन्सोर्शियम के अंदर? इस कॉन्सोर्शियम के अंदर हमारे जर्नल्स हैं, ई रिसोर्सेज हैं, ठीक है। तो यानी online journals, e resources, research and development का जो इंफॉर्मेशन सोर्स बेस है। तो यानी सवाल आ सकता है जो जर्नल्स हैं, जो रिसर्च पेपर्स हैं, उनका ई रिसोर्सेज जो ICAR maintain करता है उसका नाम है, तो आंसर होता है सेरा। बहुत लोगों को नहीं पता होता, कभी कभी इसका फुल फॉर्म भी पूछ लेते हैं, consortium for e resources in agriculture, ठीक है। तो ये बात भी बहुत इंपॉर्टेंट है नोट करना, आप इसको नोट कीजिए, ठीक है। Then again इसके बाद हम आते हैं मेन मेनू में, होम पे एक बार जाते हैं, फिर से मैं आपको बताता हूँ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या क्या हैं, राइट, ठीक है। तो यहाँ से इस तरह से वेबसाइट से आपको अपना थोड़ा सा समय बिताना है वेबसाइट पे। जो बातें मैं बार बार कहता हूँ कि वेबसाइट से आपको नोट करनी है वो ये बातें हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ से क्या क्या देखा, अटारीज का देखा, कृषि विज्ञान केंद्र देखा, कंसोर्शियम मैंने दिखाया, ICAR awards 2020 के डिक्लेयर हुए थे, तो वो भी मैं अगली पीपीटी में इन्वॉल्व कर दूंगा कि ICAR awards में बेस्ट इंस्टीट्यूशन अवार्ड किसको मिला, और जो इंपॉर्टेंट ICAR के अवार्ड्स किसको मिला, तो वो मैं अगली पीपीटी में अगले पार्ट में लेके आऊँगा, ठीक है। Then इसके बाद आप थोड़ा बहुत यहाँ से आइडिया ले सकते हैं। क्रॉप साइंस में क्लिक करेंगे तो क्रॉप साइंस डिवीजन का आ जाएगी बात है, हॉर्टिकल्चर साइंसेज की, नेचुरल रिसोर्स मैनेजमेंट की, एग्रीकल्चर एक्सटेंशन में अगेन KVKs और वगैरह वो सब सिस्टम आएगा। एक प्रोजेक्ट है नाहिब, ये प्रोजेक्ट अब मार्च में पूरा होने वाला है, तो ये प्रोजेक्ट भी आप थोड़ा सा क्लिक करके देख सकते हैं कि ये प्रोजेक्ट क्या था, किस ईयर में लॉन्च हुआ था और इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स थे। तो यहाँ पर अभी मेरे साथ ही आप देख लीजिए। नाहिब, इसका नाम क्या है, full form national agricultural higher education project, NAHEP, ठीक है। इसके बारे में थोड़ा बहुत यहाँ आप पढ़ सकते हैं कि ये 2017-18 में आया था, वर्ल्ड बैंक द्वारा स्पॉन्सर्ड था, वर्ल्ड बैंक ने इसका पूरा खर्चा दिया था और इसमें जो जो एक्टिविटीज़ हुई हैं यहाँ पर से आप थोड़ा बहुत इसके इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स और इसके बारे में पता कर लें। बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था क्योंकि, तो इसके बारे में भी कुछ सवाल आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। Then ऐसे ही एक और प्रोजेक्ट है नेशनल एग्रीकल्चर साइंस फंड, इसके बारे में भी थोड़ा पढ़ लें, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। Then ये तो मैंने आपको पूरा बता दिया कि ये लिस्ट तो आपको याद होनी चाहिए कौन सा इंस्टीट्यूट कहाँ है और ख़ासतौर पर जो नए इंस्टीट्यूट हैं, ठीक है। Then central agriculture universities, deemed universities, state agriculture universities कहाँ पर है, ये भी थोड़ा देख लीजिए। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट आता है वेबसाइट का, ठीक है। KVK का पोर्टल, मोबाइल ऐप्स, देखिए ICAR ने मोबाइल ऐप गैलरी बनाई, इसमें मैं क्लिक करूंगा तो ये मोबाइल ऐप गैलरी की तरफ ले जाता है, जिसमें ये सारे मोबाइल ऐप्स हैं जो इन्होंने क्रॉप वाइज और सेक्टर वाइज, कैटेगरीज वाइज बनाए गए हैं। तो ये ऐप है, मैंने दो तीन अपने किसान सुविधा, पूसा कृषि, है ना, ये सब मैंने किसान रथ ऐप, ये सारे मैंने आपको अभी पीपीटी में भी दिखाए थे। तो यहाँ पर एक ऐप्स का रिपोजिटरी है, कभी भी आपको फ्यूचर में ऐप्स का रिपोजिटरी चाहिए तो आप यहाँ से देख सकते हैं। और कुछ ऐप जो बहुत फेमस हैं उन पर सवाल भी JRF वगैरह में उठते हैं, ठीक है। तो ये पार्ट भी है इंपॉर्टेंट। एजुकेशन पोर्टल है, ICAR ई रिसोर्सेज, ठीक है। ICAR ई रिसोर्सेज पे देखिए आप क्या क्या ई रिसोर्सेज हैं, यहाँ क्लिक करेंगे तो इन इन यूनिवर्सिटीज़ का मटेरियल आपको मिलता है, ठीक है। Then consortium ई रिसोर्स हमने देख लिया। Then कृषि पोर्टल, अगेन एक सवाल आ जाता है ये कृषि पोर्टल क्या है, तो ये पोर्टल है क्या, क्यों लॉन्च हुआ, है ना, इसके क्या कंपोनेंट है। तो यहाँ पर से आप इस कृषि पोर्टल के बारे में भी थोड़ा पता कर लें, थोड़ा सा समय इन्वेस्ट कर लें, पढ़ लें थोड़ा इसके बारे में, ठीक है। Then निकरा प्रोजेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है, climate change, climate resilient technologies का, तो कब स्टार्ट हुआ, क्या क्या इसके अंदर है, थोड़ा बहुत देख लें। तो ये करंट अफेयर्स आपके कवर होते चले जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ से ई कृषि मंच, देखिए ये जो टर्म है ना, ये अपने आप में एक एक सवाल है। ई कृषि मंच क्या है और कैसे ICAR इसको कोऑर्डिनेट करता है, इसके बारे में देखिए 4-5 लाइनें यहाँ लिखी हैं, थोड़ा बहुत देख लेंगे कि ये कैसे क्वेरी किसानों की दूर कर रहा है, ई कृषि मंच क्या है, ठीक है। Then इसके बाद आइए ASRB, आपको पता है एग्रीकल्चर साइंटिस्ट रिक्रूटमेंट बोर्ड, जो साइंटिस्ट को रिक्रूट करता है, प्रमोशन से रिलेटेड कार्य करता है, तो ये कब बना, कैसे बना, ये थोड़ा बहुत आप देख सकते हैं। एक सवाल जो बार बार आता है, देखिए ICAR की कंपनी है private limited, Agrinovate India limited इसको कहते हैं, ठीक है। तो ये जो कंपनी है ICAR की, ये क्या है, ये कब बनी, है ना, देखिए ऑन 19 अक्टूबर 2011, ठीक है। ये सवाल बार बार आता है, एग्री इनोवेट इंडिया।
ठीक, तो ये भी आप देख लीजिए, इसका विजन क्या है, मिशन क्या है, यहाँ से ये थोड़ा सा देखना है। Then department of agriculture research and education, DARE जिसको बोलते हैं, है ना, आपको पता है मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के दो पार्ट है, DAC department of agriculture cooperation और दूसरा यह है department of agriculture research and education, जिसके अंतर्गत ICAR है, ठीक है, Indian council of agriculture research इसके अंतर्गत है। तो इसके बारे में थोड़ा सा देख लीजिए, ये विंग रिसर्च से रिलेटेड है, क्या काम करती है। DAC जो दूसरा मैं बता रहा था उसके बारे में भी दिया गया है, ठीक है। इंटरनेशनल एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशंस है कुछ हमारे CGIAR system के, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये देखिए ये हैं थोड़े बहुत, इसको आप देख सकते हैं क्या इनके फुल फॉर्म है, क्या कौन कौन से इंस्टीट्यूट हैं, कहाँ हैं और क्या काम करते हैं, थोड़ा बहुत इसमें आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो फिर इसके बाद रिसोर्स है, देखिए एग्रीकैट, AGRICAT, AgriCat, ये देख लीजिए ये क्या है, और इस पर भी सवाल आ जाते हैं। ये कैसा कैटलॉग है, ऑनलाइन कैसे कार्य करता है। तो ये जो एग्रीकैट है अभी इसकी वेबसाइट खुल नहीं रही है, है ना। इसमें जैसे ई ग्रंथ, मोस्टली इसमें ई ग्रंथ है जिसमें, और कृषि कोष है, ये भी नोट कीजिए। कृषि कोष जिसमें हम लोगों की एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ की जो सारी थीसिस हैं उनका PDF बनता है और PDF बन के कृषि कोष में चला जाता है, ठीक है। ई ग्रंथ है तो उसमें भी इस तरह के ई रिसोर्सेज हैं, तो ये भी आप देख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी आप देख लीजिए। तो इस तरह से ये ICAR website को अपडेट करना है। जो इंपॉर्टेंट एरियाज थे पढ़ने के वो मैंने आपको बता दिए। इंपॉर्टेंट स्कीम्स भी मैंने कुछ बताई थी, कुछ रह जाती हैं वो मैं अगले पार्ट में लेके आऊँगा। इंपॉर्टेंट स्कीम्स, जो अचीवमेंट है ICAR के, जो नई वैरायटीज़ रिलीज़ हुई हैं, प्रधानमंत्री जी ने 2020 में कुछ वैरायटीज़ रिलीज़ की थी, फिर हाल ही में 2021 में 35 वैरायटीज़ उन्होंने देश को समर्पित की, उसमें से कुछ इंपॉर्टेंट वैरायटीज़ मैं अगली PPT में लेके आऊँगा, कुछ इंपॉर्टेंट स्कीम्स लेके आऊँगा, मोबाइल ऐप्स लेके आऊँगा, और जो ICAR website से अचीवमेंट्स हैं और जो रहा सहा है यहाँ का एग्रीकल्चर से रिलेटेड, वो भी मैं अपने अगले पार्ट में लाऊंगा। तो ये पार्ट अगर आप पूरा देख लेंगे और अगला पार्ट देख लेंगे तो एग्रीकल्चर रिलेटेड, खासतौर पर ICAR related current affairs आपके कवर हो जाएंगे, ठीक है। तो मुझे I hope कि आज आपको ये करंट अफेयर्स से रिलेटेड मॉड्यूल पसंद आया होगा। तो बने रहें इस चैनल पे और लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और मेरे साथ बने रहें। और अब मैं कॉन्स्टिट्यूशन का भी एक मॉड्यूल लाऊंगा जिसमें कॉन्स्टिट्यूशन हम पूरा कर लेंगे, फिर उसके बाद 2-3 में हम ज्योग्राफी और 2-3 में मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री भी कर लेंगे, तो आपका एक रिवीजन बैकग्राउंड बन जाएगा। मॉक टेस्ट जैसा आप लोगों ने रिक्वेस्ट किया, मैं बिल्कुल बना रहा हूँ, कुछ ही दिनों में वो तैयार हो जाएगा और वो अपलोड हो जाएगा। और इस बार हम फुल लेंथ टेस्ट पेपर का मॉक टेस्ट बना रहे हैं, केवल सेगमेंट का नहीं, तो 1.5 घंटे के अलार्म से आप उस मॉक टेस्ट को कर पाएंगे, ठीक है। सो ऑल the best, तैयारी कीजिए मन लगा के। Thank you.